तत्र तं बुद्धिसंयोगं लभते पौर्वदेहिकं यतते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरु नंदना। Hare Krishna. आज हम Bhagavad Gita के छठे अध्याय के फोर्टी थर्ड श्लोक पर चर्चा करेंगे। और पिछले दो श्लोकों में तो भगवान कृष्ण अर्जुन को बता रहे थे कि शुचि नाम श्रीमताम गेहे, कि जो कम जिनकी सुकृतियाँ होती हैं भक्ति की, वो श्रीमताम गेहे, वो एक अमीर व्यक्ति के घर में जन्म लेता है और अपनी भक्ति संपन्न करता है। जिसकी ज़्यादा भक्ति सुकृतियाँ होती हैं वो शुचि नाम, वो एक वैष्णव और धार्मिक, मतलब एक उत्तम वैष्णव के घर में जन्म नहीं लेता, वो एक जो थोड़ा धार्मिक भी है और वैष्णव भी है, भक्ति भी करता है भगवान कृष्ण की, ऐसे व्यक्ति के घर में जन्म लेगा, मतलब महाभागवत के घर में जन्म नहीं लेगा। और फिर उसके अगले श्लोक में भगवान ने बताया कि एतद्धि दुर्लभतरम लोके जन्म यद दृश्यम, और जिसकी भक्ति बहुत ज़्यादा होगी, जिसकी भक्ति सुकृतियाँ नहीं, जिसकी भक्ति होगी और अगर उसका फॉल डाउन हो जाता है तो फिर उसका जन्म कहाँ होता है? उसका फिर महान वैष्णव के घर में जन्म होता है, महाभागवत के घर में जन्म होता है। और आज वाले श्लोक में भगवान कृष्ण बता रहे हैं कि तत्र तम बुद्धि संयोगम, कि जो व्यक्ति, तत्र का अर्थ होता है वहाँ, वहाँ मतलब अपने अगले जन्म में वो जब जन्म लेता है तो बुद्धि संयोगम, तो उसकी चेतना जो है वो जागृत हो जाती है। Srila Prabhupada लिख रहे हैं कौन सी चेतना? जो पिछले जन्म की जो चेतना होती है वो कॉन्शियसनेस उसको दोबारा से मिल जाती है। लेकिन कैसी चेतना? बुद्धि संयोगम। पुरुषोत्तमाचार्य अपनी टीका में लिख रहे हैं इसको बुद्धि वर्ड को कि ये उसको अपनी पिछले जन्म की बुद्धि याद रहती है। बुद्धि मतलब जिस बुद्धि का उपयोग करके उसने जो भगवान की सर्विसेज की थी वेल प्लान्ड वे में, मतलब वो सहजिया नहीं था, यहाँ सहजिया खंडन भी कर रहे हैं भगवान। और बुद्धि मतलब वो दिमाग लगा के भगवान की सेवा करेगा, कोई केवल राधे राधे करता हुआ वृंदावन में नहीं डोलता रहेगा। तो अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके भगवान की सबसे परफेक्ट सेवा करने का प्रयास करेगा, क्योंकि भगवान पूर्ण है ना। और फिर लभते पौर्वदेहिकम, तो वो प्राप्त करता है अपने पिछले जन्म की बुद्धि को, ताकि वो अपनी अगले जन्म में भक्ति कंटिन्यू कर सके। पौर्वदेहिकम, अपने पिछला जो उसका ध्येय था उसी ध्येय की उसकी जो कॉन्शियसनेस थी वो उसको इस जन्म में भी प्राप्त हो जाती है। ट्वेंटी परसेंट अगर पिछले जन्म में डिवोशन की थी तो इस जन्म में भी ट्वेंटी वन से शुरू हो जाएगी। और फिर भगवान कह रहे हैं कि यतते च ततो भूयः, कि तत्पश्चात वो प्रयास करता है, किस लिए? संसिद्धौ कुरु नंदना, सिद्धि को प्राप्त करने के लिए, कृष्ण प्रेम को प्राप्त करने के लिए। जो उसका प्रैक्टिस जो अधूरी रह गई थी, वो प्रयासरत था लेकिन उसका पतन हो गया या किसी या मरने से पहले उसको पूर्ण नहीं कर पाया अपनी भक्ति को, तो वो फिर वहीं से कंटिन्यू हो गई उसकी भक्ति।
और वो फिर प्राप्त करके रहेगा इस जन्म में। इसलिए Srila Prabhupada लिख रहे हैं इसके तात्पर्य की अंतिम लाइनों में कि दिव्य प्रयास अथवा योगाभ्यास कभी व्यर्थ नहीं जाता। भगवत कृपा से योगी को कृष्ण भावनामृत में पूर्ण सिद्धि प्राप्त करने का बारंबार संयोग प्राप्त होता है, सुयोग प्राप्त होता है। ये श्लोक में Srila Prabhupada लिख रहे हैं कि भरत महाराज परफेक्ट एग्जाम्पल है। क्यों? क्योंकि उनको अपने पिछले जन्म की कॉन्शियसनेस, चेतना पूरी याद थी, अपनी यादाश्त याद थी, उनको यादाश्त आ गई थी। कब? जब वो जड़ भरत बन गए। क्योंकि भरत महाराज पहले भरत महाराज थे और उन्होंने बहुत जल्दी छोड़ छाड़ के अपना राज्य जंगल चले गए, जैसे बच्चे थोड़े बड़े हुए सौंप के, और फिर वहाँ वो हिरन से आसक्त हो गए, और फिर अगले जन्म में हिरन बन गए, और फिर उसके अगले जन्म में वो जड़ भरत बने। और जड़ भरत बन के उनको अपनी पिछली दोनों लाइफ याद थी। क्यों याद थी? इसलिए नहीं क्योंकि वो पिछले जन्म में जो कर रहे थे तो संस्कार पड़ गए थे तो इसलिए उनको सब याद था, वो तो ज्ञानी लोग कहते हैं। पिछले जन्म की इसलिए दोनों लाइफ याद थी क्योंकि भगवान की पूर्ण कृपा थी। भगवत कृपा से ही हमें अपने पिछली जो डिवोशनल लाइफ है, जो क्योंकि डिवोशनल लाइफ कैसी लाइफ है, ये ट्रांसजेंडल लाइफ है, ये याद रहती है। मतलब हम जैसे अगर मर जाते हैं और अगले जन्म में हम भक्ति वहीं से शुरू करते हैं तो वो भगवान की कृपा के कारण, भगवान ही हमें हमारी भक्ति को हमारे हृदय में स्थित कर देते हैं ताकि हम अपनी भक्ति कंटिन्यू कर पाएँ। वो भगवान की कृपा के कारण होता है, हम अपने प्रयास से नहीं अगले जन्म में वहीं से डिवोशन शुरू कर सकते। ये कोई संसारिक मंडे नॉलेज नहीं है, ये ट्रांसजेंडल नॉलेज है, दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित, जितनी प्रकाशित हो गई है वही फिर अगले जन्म में जाएगी। और फिर एक दूसरा एग्जाम्पल, राजा चित्रकेतु डिवोटी थे, फिर बाद में वो गंधर्व बने, उनकी इच्छा थी कि मैं भगवान के लिए ग्लोरीज गाऊँ, वो गंधर्व बने और फिर गंधर्व बन के उन्होंने ऑफेंस किया शिव जी के प्रति, क्योंकि शिव जी जब पार्वती जी को अपनी गोद में बिठा के हरि कथा कर रहे थे तो वो हंस पड़े। उनकी इंटेंशन नहीं थी ऑफेंस करने की, बट पार्वती जी ने उसको ऑफेंस मान लिया और इसलिए फिर उनको शाप मिला और फिर वो उसके अगले जन्म में वो वृत्रासुर बने। और वृत्रासुर के रूप में भी उनको, चित्रकेतु को, जो गंधर्व थे अपने पिछले जन्म में, उनको अपनी सारी जो भक्ति थी वो याद रही, इसलिए वो वो डिवोटी असुर थे। कहने का अर्थ ये है कि ट्रांसजेंडल नॉलेज, एक बार जो भक्ति प्रकट हो जाती है हृदय में वो ख़त्म नहीं होती, वो अगले जन्म में कंटिन्यू होती रहती है। क्यों? भगवत कृपा के कारण। तो ये Srila Prabhupada यहाँ पर समझा रहे हैं। अब आप इसको पढ़ेंगे तो आप ये सारी बातें आपको व्याख्या इसकी समझ आएगी। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।